What's up guys and welcome back to the channel everyone. I hope you are doing absolutely fine. और आज का जो vlog है बहुत ही खास होने वाला है। क्यों, मैं उसकी वजह बताता हूँ। जो अभी मैंने आपको बताया था कि मेरे जैसे पापा जो हैं वो वाइल्ड लाइफ photography का काम करते हैं, तो थोड़ा मुझे भी अभी शौक चढ़ गया है photography करने का, लेकिन वाइल्ड लाइफ का नहीं, मुझे weeding photography करने का शौक चढ़ा है। और अगर मैं आपको बता सकूं कि जो weeding photography है इतनी आसान नहीं होती और उसमें कई सारी चीज़ें आपको कैमरे के ऊपर अपने जो DSLR है जिससे आप क्लिक कर रहे हो फोटोज, उसके लिए आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी खरीदनी पड़ेंगी जो जिसमें आपका खर्चा बहुत आएगा। लेकिन अब जैसे हो गई स्पीड लाइट, आपकी लेंस हो गई, अलग अलग mm की लेंस हो गई और बहुत सी चीज़ें ऐसी हो गई जिसके लिए आपको बहुत पैसा लगाना पड़ेगा। लेकिन आज मैं जो आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ बहुत ही बढ़िया चीज़ है। अगर आप स्पीड लाइट जानते हो, स्पीड लाइट बेसिकली एक flash light होती है। अगर आप किसी स्टूडियो में गए हो अपनी फोटो खिंचवाने, पासपोर्ट साइज या कोई भी फोटो खिंचवाने अगर गए हो आप, तो आपने देखा होगा कैमरामैन अपने कैमरे के ऊपर एक फ्लैश लगाता है, उसको हम लोग बोलते हैं स्पीड लाइट। बेसिकली वो स्पीड लाइट काम ये करती है, आपका जितना चेहरे पे आपके कितना फ्लैश आनी चाहिए, कितना नहीं आनी चाहिए, कितनी लाइट मैक्सिमम उसको चाहिए जिससे आपकी फोटो और अच्छी आए, उसको और बढ़ा के दिखाती है। तो आज मैं आपके लिए ले आया हूँ ये canon की स्पीड लाइट। बेसिकली मैंने इसको अनबॉक्स मैंने नहीं किया है, पापा ने मंगाया था तो इन्होंने अनबॉक्स तो कर रखी है, अनबॉक्सिंग वीडियो मैं नहीं बना पाया, लेकिन मैं आपको इसका रिव्यू दे देता हूँ। बहुत ही अच्छा है और अभी मैं इसको आपको खोल के दिखाता हूँ। गाइस ये है हमारी canon की नई स्पीड लाइट और ये है हमारा वर्जन 470EX AI, आप जैसा कि देख सकते हैं। और AI guys, AI मैं आपको बता देता हूँ AI क्या होता है। आजकल AI एक ऐसी चीज है जो इंसान का काम बहुत आसान कर सकती है। एक तरीके से वो कंप्यूटर की लैंग्वेज में इंसान ही है। मतलब अगर आप जैसे आपका गूगल असिस्टेंट हो गया, वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम हो गया, फिंगरप्रिंट स्कैनर हो गया, ये सब एक AI के अंदर आते हैं। इवन सिर्फ मोबाइल में नहीं, सिर्फ टेक्नोलॉजी के अंदर ही नहीं, बहुत सी चीजों में आजकल AI आने लगी है। जैसे कि टेस्ला जो हमारी कार्स हैं, बहुत अच्छी कार्स हैं, बैटरी ऑपरेटेड कार्स हैं जो, और वो फ्यूल कंज्यूम नहीं करती हैं, तो उसके अंदर भी एक AI है। और वो AI ये है कि आप ऑटोमेटिकली उसको ड्राइव कर सकते हो, आप हाथ छोड़ के भी वो अपने आप चलेगी, आगे का अपने आप जो भी आ रहा है वो उसके हिसाब से सेंसर आपको पता लगा लेगा। और खैर मैं कार पे क्यों जा रहा हूँ, गाइस मैं इसके बारे में बता देता हूँ, AI एक अपने आप में ही एक इंसान है जो आपका काम आसान कर सकता है बिना आपकी परमिशन लिए। वो अपने हिसाब से, अगर आपने उसको सेट कर रखा है तो वो अपने हिसाब से उसको कन्वर्ट करके ठीक कर सकता है। सेम कुछ ऐसा ही प्रोसीजर इसमें भी है, स्पीड लाइट में। और इसमें ये है कि ये जो आप इसके आगे ये रेड लाइट देख रहे हो, ये बेसिकली इसका सेंसर है। और ये सेंसर ये काम करता है कि अगर आप किसी की photography कर रहे हो, जैसे weeding photography मैंने आपको बताया उसमें यूज होती है ये सब, तो अगर जैसे आपका इस चीज का डायरेक्शन कहीं और है, जैसे मैंने इसको यूं करके घुमा दिया है, तो अगर आप जिस चीज की फोटो खींच रहे हो वो ऑटोमेटिकली ये चीज अपने आप सेंसर पता लगा लेगी कि इंसान किधर है। तो वो अपने आप, अगर इंसान जैसे इधर बैठा है मेरे, तो वो अपने आप ही इसको पता लगा सकती है कि वो किधर है और उसकी तरफ फ्लैश अपना ये जो फेस है वो कर लेगी। प्लस इसके अंदर एक ये डिफ्यूजर भी दिया है, ये डिफ्यूजर का काम करता है। ये देख रहे हैं आप, ये एक पर्दे जैसा है छोटा सा, ये बेसिकली लाइट को कंट्रोल करता है। अगर आपकी जैसे फ्लैश एकदम मुंह पे पड़ रही है, फ्लैश ज्यादा हो रही है, तो ये चीज आप इसको ऐसे लटका के अगर क्लिक करोगे फोटो तो एकदम छन के आपकी लाइट आपके फेस पे पड़ेगी। तो इससे फायदा ये होगा आपकी फोटो क्वालिटी और जो लाइट क्वालिटी जब आपकी फोटो आएगी तो उससे और भी बेहतर हो जाएगी। बेसिकली बड़े बड़े लोग डिफ्यूजर लेके भी चलते हैं, इससे ज्यादा काम नहीं होगा, लेकिन हाँ photography में बहुत मदद करता है। और मैं आपको बता दूं, ये एक आप बटन देख रहे होंगे एंगल सेट, अगर आपने इसको ऑटो मोड पे करके इस बटन को दबा दिया तो जिधर भी होगा आपका वो आपका सेट रहेगा। और जैसे मैंने अगर यहाँ पे कोई इंसान बैठा है और मुझे उसकी फोटो खींचनी है, तो मैंने अगर इसको यहाँ पे एंगल सेट वाला बटन दबा दिया है तो वो यहीं पे सेट हो जाएगा। और गाइज इसकी दूसरी खास बात यह है कि इसमें AI के संग संग वाईफाई भी सिस्टम है और इसमें 4 सेल से बैटरी ऑपरेटेड है, ये 4 सेल लगते हैं। अब अगर आपका कंजम्पशन इसका ज़्यादा नहीं है, अगर आप ले रहे हो इसका कंजम्पशन ज़्यादा नहीं है, तो एवरेडी के भी जो सेल आते हैं नॉर्मल A4 size cell वो भी चल जाएंगे। लेकिन मैंने जो यहाँ पे किया है, मैंने 4 अलग कंपनी के ये सेल के संग मंगवाए हैं बैटरी, जो कि रिचार्जेबल है। और इसकी जो खास बात ये है कि ये बार बार आपको इसकी टाइम ज़्यादा लेती है, लेकिन इसका वो ड्यूरेशन जो टाइम पीरियड है चलती बहुत ज़्यादा है ये। तो गाइस अब मैं आपको इसको लॉन्च करके दिखाता हूँ। सबसे पहले तो आपको करना ये है कि इसको यूं करके खोलना है, ये ऐसे तरह ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं आप, 4 सेल लग सकते हैं इसमें। अब मैं इसमें अपने 4 सेल लगाता हूँ। एक मिनट, कुछ उल्टा लग गया मेरे से।
तो गाइस जैसा कि आपने देखा ये हो चुका है ऑन, वैसे ऑन नहीं है मतलब ये। अब जब मैं अपने, ये है मेरा DSLR, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा ही होगा, तो अगर मैं इसको इसमें लगा देता हूँ, शायद इसमें भी बैटरी नहीं है, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, बैटरी तो लगी है, एक मिनट। सो गाइस मैं अब आपको इसको अटैच करके दिखाता हूँ ये कैसे होती है। ये है आपका कैमरा और ये है कैमरे में लगाने वाला पोर्ट। अब आप इसको बहुत ही नॉर्मली, इसको आप एक लॉक होता है यहाँ पे, इसको अगर आप, मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये है कैमरा और इसमें एक ये नीचे लॉक होता है, इसको इधर उधर करने वाला लॉक इधर होता है बेसिकली, अभी अनलॉक है। मैं इसको जेंटली लगा देता हूँ यहाँ पे और ये हो चुका है हमारा अभी यहाँ पे ये। और अब आपको करना ये है कि यहाँ पे जब मैंने आपको लॉक का वो दिखाया था, इसको आपको घुमा के ये हो चुका है, ये आपको एक टक सी आवाज आती है, ये अब हो चुका है लॉक। गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ ये काम कैसे करता है। सो गाइस ये जैसे मैंने इसको फिक्स कर दिया है, अब जैसे ही आप इसमें एक ये बटन होगा ऑन एंड ऑफ का, जैसा कि आप देख सकते हो इसमें, जब जैसे ही मैं इसको ऑन पे सेट करूंगा तो एक ब्लू कलर की लाइट जलेगी और इसमें रीडिंग दिखाने लगेगा आपका ये कितना है क्या है। अब आती है बारी AI की। मैं आपको बताता हूं इसमें AI कैसे काम करता है। अगर जैसे मैंने इसको अपनी तरफ यूं करके कर दिया है, तो अब जैसे ही मैं इसको सामने वाले की तरफ फोकस करूंगा तो ये अपने आप घूम के, जैसा कि आपने देखा, ये जहां पे अगर आप इधर बैठा है, मैं आपको फिर से दिखाता हूं, ये अगर मैंने यहाँ पे इसको सेट किया है और इधर कोई बंदा बैठा है, तो अगर मुझे इसकी फोटो खींचनी है तो मैं एक सिंगल क्लिक भी नहीं करूंगा। एक सिंगल जैसे वो होता है ना फोकस का, जब कोई आदमी अगर फोकस करेगा तो बस एक वो करेंगे, अपने आप ये हो जाएगा। इसकी क्वालिटी ये है। और इसमें वाईफाई भी लगा है, आप वाईफाई से भी इसको कनेक्ट कर सकते हो। जैसे अगर आपके पास कोई सिग्नल ना हो या कुछ हो तो इसमें वाईफाई भी होगा, इनबिल्ट है। और अगर इसमें पावर है, जैसे आपकी अगर बैटरी इंडिकेटर है तो ये यहाँ पे एक रेड लाइट जल रही होगी। लेकिन अगर जैसे आपकी बैटरी लो होगी या कुछ होगा तो ये क्या कहते हैं ब्लिंक करेगी बार बार। और इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक साइन बन के आ रहा है। और अगर कोई बंदा इसकी सेटिंग देखना चाहता है तो स्क्रीनशॉट लेके देख सकता है।
और एक और बात गाइस, ये AI basis पे तो है, लेकिन आप इसको ऑटोमेटिक से हटा के मैनुअल मोड पे भी चला सकते हो, अगर आपको जैसे भी आपको सुविधा लगे। और मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर मैं इसको हैंडली डिस्टर्ब करता हूँ, अभी ऑटो मोड पे, अगर मैं इसको हैंडली डिस्टर्ब करता हूँ तो ये आप जैसे कि देख रहे होंगे यहाँ पे एक ब्लू कलर की लाइट ब्लिंक कर रही है, इसका मतलब अभी ये मैनुअल मोड पे आ गया है। लेकिन जैसे ही मैं इसको वापस अपने आप पोजीशन पे करूंगा ये बंद हो जाएगी। गाइस इससे समझ में आता है कि ये AI किस तरह से वर्क करती है एक छोटे सी चीज में। बेसिकली आपके जितनी भी लाइफस्टाइल है आजकल की, मोबाइल है, कंप्यूटर है, सब में एक तरीके से AI काम कर रहा है, हर तरफ AI है आजकल। गाइस इसका जो प्राइस है मैं आपको बता देता हूँ, इसका प्राइस मुझे करीबन 12,000 तक का पड़ा है। ये 13,000 तक भी जा सकता है क्योंकि कभी प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं, लेकिन मेरे को ये 12,000 तक का पड़ा है। अगर आप चाहो तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे सकता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। अगर आप बाय करना चाहो तो इस लिंक पे क्लिक करके ले सकते हो, उसको परचेज कर सकते हो अगर आपको इंटरेस्ट हो तो। गाइस आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। मेरा बेसिक वीडियो जो बनाने का मोटो था, इसका रिव्यू देना था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना, क्योंकि भाई साहब होली भी आ रही है, थोड़ा तो प्लीज मेरी हेल्प करो, सब्सक्राइबर बढ़ाओ, मेरे व्यूज बढ़ाओ, और प्लीज जितना इस वीडियो को हो सके शेयर करो। With that said, thank you very much for watching this video. As always, मिलते हैं अगले vlog में।